राधे राधे दोस्तों, हरे कृष्णा। उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और ये ब्लॉग जो है ये दिवाली के अगले दिन का है, दिवाली के मतलब नेक्स्ट डे का है। तो मैं यहाँ मतलब सुबह का समय है, लगभग अभी नौ साढ़े नौ बज रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आज अपने घर जा रही हूँ, मतलब अपने पियर जा रही हूँ। तो यहाँ बच्चों सबके भी, भी छुट्टियाँ पड़ी हुई हैं और भैया दूज अभी परसों है, मतलब भैया दूज ना मतलब तीन तारीख को है। तो यहाँ पे मैं घर पे पहुँच आई हूँ और यहाँ पे शाम का टाइम और मम्मी ने ठाकुर जी को राधा रानी को विराजमान कर दिया था मंदिर में। तो शाम का टाइम है, भाभी लोग जी ना मैगी बना रखे थे तो सारे बच्चों को दिया है। और ये नेक्स्ट डे और इस टाइम ना अभी तीन बज रहे हैं, आज मतलब भैया दूज का दिन का दिन है ये। तो यहाँ पे मम्मी दलीदर खेद रही है। हमारे यहाँ ना दलीदर खेदा जाता है, जैसे दिवाली के ना नेक्स्ट डे, जैसे गोवर्धन भैया दूज के दिन ना भोर में दलीदर खेदा मतलब खेदते हैं। जैसे कहते हैं ना दिवाली के दिन लक्ष्मी जी और लक्ष्मी जी दोनों साथ में चलती हैं, तो लक्ष्मी जी को सभी विराजमान करते हैं और नेक्स्ट डे ना लक्ष्मी जी को ना भगाया जाता है घर से। तो वही है। तो यहाँ पे चाकू सुपा से मम्मी ने ना दलीदर को खेदा, फिर आके हाथ पैर धोया। मैं यहाँ पानी लेके खड़ी हुई थी, मम्मी ने कहा पानी लेके खड़ी रहना, मैं आऊँगी तो देना। तो वहाँ पे फिर मम्मी चली गई, मतलब हमारे आमने सामने मकान है ना, तो फिर मम्मी दूसरे वाले घर में गई हैं अपना वहाँ पानी भरने के लिए। और यहाँ पे मैं झाड़ू वगैरह लगा रही हूँ, भाभी लोग भी उठ चुके हैं, अपने कामों में लगे हुए हैं। तो यहाँ पे बस मैं ये पूजा वाला जो कमरा है ना, बस यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत झाड़ू लगा के पोछा वगैरह लगाऊंगी और उसके बाद से मैं ना नहा कर फिर रेडी होके आऊँगी, क्योंकि कार्तिक का महीना चल रहा है। तो कार्तिक के महीने में ना ठाकुर सेवा, तुलसी सेवा, दीपदान बहुत ज़रूरी होता है कार्तिक के महीने में करना। तो बस वही है। और आज के दिन ना भैया दूज के दिन हमारे यहाँ ना दाल पूड़ी बनाई जाती है, जैसे चने की दाल की पूड़ी बनाई जाती है, बेरहीन कहते हैं हमारे यहाँ। आप लोग के यहाँ क्या कहते हैं आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो बस मैं किचन में गई थी वही देखने, दाल पूड़ी बनेगा। यहाँ पे भाभी लोग ने ना भिगो रखा है चने की दाल, दाल पूड़ी बनने के लिए। खीर बनेगी, आलू टमाटर की सब्जी, नहीं तो आलू की भुजिया बन जाएगी। तो उसके बाद से मैं नहा कर चली आई हूँ और नहाने के बाद फिर मैं थोड़ा बहुत ना क्या कहते हैं सिंदूर वगैरह लगाऊंगी, क्योंकि ना पूजा में कभी भी बैठो ना तो अपना सुहाग का चीज़ पहन लेना चाहिए ताकि भगवान का भी आशीर्वाद मिल जाए। तो यहाँ पे मैंने मम्मी ने पहले ही उठा दिया था सभी कान्हा जी ठाकुर जी को, मतलब भगवान को उठा दिया था। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ और मंदिर के जो भी बर्तन है रात के वो सारे मैं उठा के धो के और साफ़ पानी लेके आऊँगी। और अपने सभी ठाकुर जी जितने हैं विराजमान मंदिर में, मतलब बड़ी भाभी के भी हैं, छोटी भाभी के भी हैं, मेरे भी हैं, तो इन सबको मैं अच्छी तरह से स्नान वगैरह करवा के इनको रेडी करवा दूँगी। मंदिर के भी थोड़ा साफ़ सुथरा मतलब साफ़ कर देते हो, जैसे दीप बत्ती धूप बत्ती जलाते हैं ना तो थोड़ा धुआं धक्कड़ हो ही जाती है। तो यहाँ पे मैंने सबको नहला कर अच्छे से रेडी करके बैठा दिया है और धूप दीप मतलब दिखा दिया है।
और कान्हा जी को मैंने अपना भाई माना है, तो आज भाई दूज है तो मैं अपने कान्हा जी को तिलक कर दूंगी। आज भाई दूज है। वैसे कहा जा रहा है कि डेढ़ बजे के बाद से दोपहर में मतलब तिलक करने का निकला है। और जो गोवर्धन जो होता है ना पूजा करने वाला, तो वो छः बजे का मुहूर्त है, मतलब सूर्य उदय से हो, हो उदय से पहले ही ना गोवर्धन के हमारे यहाँ ना कूटा जाता है, तो वो पूजा मतलब पूरी होगी। आप आप लोग के यहाँ कैसे होता है गोवर्धन पूजा, आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। मेरे यहाँ कैसे होता है मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। वैसे भी संडे को और ना ट्यूसडे को ना हमारे यहाँ वैसे कूटा नहीं जाता गोवर्धन मतलब के दिन। तो यहाँ पे ना सूर्योदय से पहले ही मतलब मुहूर्त है। तो यहाँ पे मैं ना अपने ठाकुर जी के साथ भाई दूज मना ले रही हूँ। वैसे मैं दोपहर में मनाती हूँ, लेकिन थोड़ा ये होता है ना कि थोड़ा ए, क्या कहते हैं मतलब किसी कारण ना मैं सुबह ही इनके साथ पूजा के समय में इनके साथ भाई दूज मना ले रही हूँ, मतलब तिलक कर दे रही हूँ। यहाँ पे गोला भी और इनको रक्षा सूत्र भी बांध दिया है और गोला मैंने ना इनको अर्पित कर दिया है। तो यहाँ पे मैंने इनकी आरती वगैरह भी कर लिया है और उसके बाद से मैं जाऊँगी तुलसा जी में दिया अर्पित करने। और कार्तिक का महीना चल रहा है ना, तो और वैसे भी मैंने अपना ना जो भी कार्तिक का महत्व का जो पाठ होता है वो मैंने कंप्लीट कर ली थी अपने ससुराल में ही। और मैंने सोचा था कि गीता पढ़ने के लिए, लेकिन अब छठ पूजा भी आ गया और मेरे पास समय भी नहीं है। और यही होता है ना, जब पीहर आ जाओ ना तो हम अपने रूटीन से नहीं चलते हैं, आल आलस बहुत ज़्यादा मतलब करते हैं। पता नहीं क्यों मैं अपने पीहर आ जाती हूँ ना तो मेरा किसी चीज़ में ना मन नहीं लगता, एक ना रूटीन मेरा हो हो नहीं पाता सही से, बस यही होता है। तो यहाँ पे मैंने पूजा अर्चन सब कर लिया है, भाई दूज मैंने अपने ठाकुर जी को तिलक लगा दिया है। अब मैं जाऊंगी छत पे, तो यहाँ पे देख लीजिए आप मेरे घर में कितने ठाकुर जी और दो राधा रानी जी बैठे हुए विराजमान हैं। और उसके बाद मैं तुलसा जी में आ गई हूँ। और आज है संडे, मतलब आज संडे भी है, तो संडे को तुलसा जी में दल मतलब जल अर्पित नहीं करते हैं, तो मैंने ना दीपक अर्पित किया है क्योंकि कार्तिक का महीना चल रहा है ना, तो इसलिए मैं दीपक ही दिखा रही हूँ। और उसके बाद ना फिर क्या कहते हैं सूर्य भगवान को जल अर्पित करूँगी। तो यहाँ पे बस मैंने दीपक अर्पित कर दिया और सूर्य भगवान को जल अर्पित करके फिर मैं नीचे जाऊँगी। और अभी आप देख सकते हैं कि बहुत काफ़ी अंधेरा भी है, तो बस अब मैं नीचे जाऊँगी।
राधे राधे दोस्तों, हरे कृष्णा। उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मज़े में भी होंगे, आनंद में होंगे। और आज है भैया दूज, तो आप सभी को भैया दूज की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं मेरी तरफ से और मेरे पूरे परिवार की तरफ से, और सभी माताओं को और सभी बहनों को भैया दूज की हार्दिक हार्दिक बधाई। और यहाँ सुबह की मेरी जो मतलब सूर्य उगने से पहले का जो कार्तिक, आजकल कार्तिक स्नान चल रहा है, तो वो सब मेरी कंप्लीट मतलब हो चुकी है। मैं अपने ससुराल में थी ना, तो कार्तिक का जो पाठ मैं करती थी, कार्तिक महत्व का, वो मैंने पूरा कंप्लीट कर लिया है। इस टाइम मैं अपने पीहर में हूँ और दो दिन से भी ब्लॉग मैंने डाला नहीं है, मतलब इधर का, तो वो सब भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और आज भैया दूज मैंने मना लिया अपने ठाकुर जी के साथ। तो सर्वप्रथम मेरे जो भी हैं मेरे मेरे केशव भैया ही हैं सर्वप्रथम, सब चीज़ मतलब सभी हैं, यही है। तो इनके इनको मैं हमेशा ना रक्षा रक्षाबंधन पर राखी भी बांधती हूँ, भैया दूज पे भैया दूज भी मनाती हूँ। तो सबसे पहले मैं इनकी पूजा अर्चना करके इनके साथ भैया दूज मना लिया है। अब मैं अपने भाइयों के साथ मनाऊंगी। तो आशा करती हूँ आप सभी भाइयों बहनों में बहुत प्यार रहे, बहुत आनंद रहे और हमेशा खुशियाँ बनी रहें और प्रेम भाव हर हर भाई बहन में बनी रहे। तो आज का पूरा ही दिन है भैया दूज मनाने का, ऐसा कुछ भी नहीं है कि मुहूर्त देखा जाएगा, आज का ये पूरा ही दिन है। तो फिर आपसे मिलती हूँ।
तो यहाँ पे ना मैं ना पूजा वगैरह करके मैं बैठी हुई थी और यहाँ पे मम्मी ना दूध लेके आई थी, मतलब उस मतलब कमरे में से मतलब खीर बनाने के लिए। तो यहाँ पे मम्मी रख के जाएगी। तो यहाँ पे मम्मी ना कुछ ढूंढ रही थी, मतलब महावर ढूंढ रही थी पैरों में लगाने के लिए। तो मैंने कहा कि इसी पे ही होगा। तो मम्मी ना यहाँ पे दूध रख के जा रही हैं कि बाबू लोग भाभी लोग ना मतलब बना देंगे, मेरी दो भाभी हैं। तो मम्मी ने कहा कपड़ा चेंज कर ले या तो साड़ी पहन ले, ये अच्छा नहीं लग रहा है। मम्मी को ना थोड़ा फैशन वाला जो कपड़ा होता है ना वो पसंद नहीं है। तो फिर मैंने सूट चेंज कर लिया है क्योंकि वहाँ पे बहुत सी मतलब लेडीज़ आएंगी। तो यहाँ पे बस मम्मी और मैं रेडी हो चुके हैं। तो उसके बाद से ना मम्मी ने हमारे यहाँ ना सरापते हैं कांटे से, ये कांटा है, मम्मी सराप रही हैं एक गोधन बाबा के लिए और एक भाइयों के लिए। तो इसमें ना सरापा जाता है। तो मम्मी वही सराप रही, मम्मी के एक भाई है ना, तो एक गोधन भैया के लिए सराप रही है और एक अपने भाई के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ ना गोवर्धन बाबा को ना मतलब गोवर्धन बाबा को ना हमारे यहाँ ना गोवर्धन भैया कहते हैं। तो मम्मी कह रही है तू भी सराप ले। तो मैं अपने ससुराल में रहती हूँ ना, तो मेरे को ये चीज़ नहीं मिल पाती है सरापने के लिए। और यहाँ पे मैं आ चुकी थी और वैसे भी दिवाली के दो दिन के बाद ही भैया दूज पड़ा हुआ है, तो यहाँ पे मुझे मिल गया मौका सरापने के लिए। तो यहाँ पे बस मैं सराप रही हूँ और फिर यही लेके जाते हैं। मम्मी कह रही है कि कानी उल्टे हाथ की कानी उंगली से तोड़ी जाती है और भाइयों को सरापी जाती है। तो यहाँ पे मैं ना पहले गोधन बाबा को सराप रही हूँ और उसके बाद से मैं अपने दोनों भाइयों को सरापूँगी। मतलब कहा जाता है कि ए, मतलब मतलब अब हमारे भाषा में कहा जाता है कि ए, मतलब कि मतलब एक होता है, मैं भूल चुकी हूँ, कब मैं इस पे लिख दूँगी क्या बोला जाता है। और ये ना सजा दिया है थाली ले जाने के लिए गोवर्धन बाबा के पास। तो यहाँ पे ना मेरी गली के मतलब मतलब वो लगेंगे, दादी लगेंगी, तो वो भी हैं मेरे साथ। तो यहाँ पे हम लोग सब जने आगे धीरे धीरे सभी मतलब इकट्ठा हो रहे, क्योंकि सूर्योदय से पहले ना गोवर्धन जी की पूजा हो जानी चाहिए। और यहाँ पे एक दिन पहले ही लगा था गोवर्धन महाराज की ये सब चीज़, और अगले दिन भैया दूज के दिन इनको ना कूटा जाता है। तो यहाँ पे सबने पूजा कर लिया। तो रेंगनी का काट भी बोलते हैं इसको। और यहाँ पे सबने ना पूजा वगैरह कर लिया है और मटकी रख दिए हैं बीच में। जैसे कि मटकी इसलिए रखा जाता है जो भी नज़र गुजर जो भी बलाई होती है ना भाई के ऊपर, वो सब ना उतर जाए। जो भी हमारे भाई के ऊपर नज़र गुजर लगी रहती है, संकट रहती है, वो सब ना इसी मटकी को रख के गोवर्धन बाबा के पास और फोड़ा जाता है कि दुश्मन जो भी हैं हमारे भाइयों के वो सब नष्ट हो जाए। तो यहाँ पे ना सबने पूजा अर्चन कर लिया है। और यहाँ पे ना जिससे कूटा जाता है ना उसको भी पूजा कर ले से उस डंडी को। और यहाँ पे सभी मतलब पांच जने पकड़ के डंडी को, और गांव में मूसर कहते हैं जो ओखली होती है ना, जैसे चावल गेहूँ वो मूसर जो होता है आप सब समझ सकते हैं, जो बिहार यूपी के होंगे उन्हें पता होगा मूसर क्या होता है। तो यहाँ शहरों में मूसर नहीं मिल पाती, यहाँ डंडा मिलता है। तो डंडे से ही इन सब ने कूटा, मतलब कि कूटा इसलिए जाता है कि भाइयों के ऊपर जो भी अला बला हो वो सब दूर हो जाए। तो गोधन गोधन बाबा के पास रख कर ही कूटा जाता है। तो यहाँ पे सबने कूट लिया और कूटने के बाद जो भी इसमें चना वगैरह होता है ना उसे बजड़ी कहा जाता है हमारे यहाँ। आप लोग के यहाँ क्या कहा जाता है आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो हमारे यहाँ तो बजड़ी कहा जाता है चने को। तो वही बजड़ी दो दो मतलब देते हैं भाई को खाने के लिए। तो इसमें से हम लोग बजड़ी भी लेके जाएंगे, मतलब चना लेके जाएंगे, कच्चा चना चढ़ाया जाता है, मिठाई चढ़ाई जाती है, खीर बतासे सब चढ़ाए जाते हैं। तो यहाँ पे ना पांच बार इसको ना आगे पीछे करके और पूरब की तरफ लिटा दिया जाता है डंडा। तो ये पूरब की तरफ ना डंडे को लिटा दिया जाएगा और उसके बाद से सभी ना इसमें से बजड़ी लेंगे। और आज ही के दिन से ना फिर ना शगुन का गाना गाएंगे यहाँ पे सब बैठकर। तो यहाँ पे सबसे पहले ना जैसे हमारे यहाँ छठ पूजा में ना सिंदूर पहनाया जाता है सभी को, मतलब सिंदूर लगाया जाता है। तो सभी एक दूसरे का ना सिंदूर मांग भरेंगे, मेरी भी मांग भरी है, नाक पर से सबकी सिंदूर लगाई जाती है, सबने एक दूसरे के सिंदूर लगाया। और और सब जगह के ना अलग अलग रिवाज होता है मतलब गोवर्धन पूजा की। और यहाँ पे ना आज के दिन से शगुन का गाना स्टार्ट हो जाता है, मतलब शुभ मुहूर्त का काम मतलब शुरू हो जाती है। तो यहाँ पे ना शगुन का गाना गाया जा रहा है, विवाह गीत सब आज के दिन पांच गाना गाई जाएगी।
तो यहाँ पे सबने ना मतलब विवाह का मतलब गाना गाया, क्योंकि आज के दिन से ना शुभ कार्य शुरू हो जाता है, विवाह का भी शुभ कार्य शुरू हो जाता है। उसके बाद सब अपने घर को आए और उसके बाद से ना मैं ना घर पे आ गई और भाइयों सब नहा धो के रेडी हो गए थे। तो फिर मैं ना यहाँ पे दोनों भाइयों को तिलक कर रही हूँ, मतलब भाई दूज बना रही हूँ। तो उसके बाद से मेरी प्रियांशी भी और रिया भी बना लेगी दोनों भाइयों के साथ, मतलब अपने भाइयों के साथ। तो यहाँ पे बस बच्चे घूम फिर रहे हैं। यहाँ पे मेरी भतीजी सामने बैठी हुई है, मेरा बड़ा वाला भाई है, तो बस इसके साथ मैंने तिलक कर दिया है, इसको भी इसकी नज़र गुजर उतार दिया है। बस हम दोनों भाई हंसी मजाक कर रहे हैं। यही होता ना एक रिश्ता भाई बहन का, तीज त्यौहार पे ये मुलाकात हो पाती है अपने भाइयों से। और ये मेरा छोटा भाई है तो इसको भी मैं तिलक कर दे रही हूँ। तो बस इसी तरह ना हम सबके ना भाई दूज इसी तरह मनाई गई। आशा करती हूँ आप सभी भाई बहनों में भी इसी तरह मनाई गई होगी और बहुत अच्छी तरह से आप लोग ने भी मनाया होगा भाई दूज। और सभी भाइयों की लंबी उम्र हो, सभी को, सभी की नज़र गुजर सब उतरे और सभी अपने कारोबार में आगे बढ़ें और भाई बहन का प्यार ना इसी तरह ना बरकरार रहे हर तीज त्यौहार पर। यही एक त्यौहार होता है जो भाई बहन का ना मतलब एक त्यौहार होता है जो कि एक दूसरे से इस दिन मुलाकात होती है। और कितने भाई बहन होते हैं जो दूर होते हैं, जो मुलाकात नहीं कर पाते हैं, फिर भी एक दूसरे के लिए मतलब एक फीलिंग होती है। यहाँ पे मेरी बेटी ने भी अपने भाई को मतलब धागा वगैरह कलाया, कलावा बांधा जाता है हमारे यहाँ कलावा बांध के, और जो बजड़ी होती है ना वो बतासे, उसके बाद गोला दिया जाता है भाई को। और यहाँ पे मेरी बेटी ने भी बांध दिया है। उसके बाद से मिठाई वगैरह खिलाया जाता है। शगुन पे भाई कुछ भी दे सकता है, वो सब ले मतलब गिफ्ट के तौर देते हैं। तो यहाँ पे मुझे भी मेरे भाई सब ने दिया। यहाँ पे मेरी बेटी भी मना रही है, उसके बाद से रिया बांधेगी, उसके बाद से ये दोनों ना मेरे छोटे मेरे भतीजे को बांधेंगे। यहाँ पे मेरे भतीजा बिल्कुल परेशान है बंधवाने के लिए। तो बस ऐसी तरह हम लोगों ने ना भाई दूज हम भाई बहनों में मतलब इसी तरह मेरा भाई दूज मनाया गया, हम सब ने इसी तरह मिलकर मनाया गया। आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई होगी तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा, हैप्पी भैया दूज। आप सभी का मंगल में होए, आनंद में रहें आप सभी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे, हरे कृष्णा, जय माता दी।